हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे IRCTC से रिलेटेड। IRCTC की अगर हम यहाँ पर बात करें तो शेयर आप देखोगे तो लगभग लगभग यहाँ पर हम चार्ट पे आते हैं और हम यहाँ पर बात करते हैं तो लगभग इस इस पर्टिकुलर शेयर ने बारह सौ साठ रुपए के आसपास का एक हाई बनाया था। अभी 649 लगभग 50 परसेंट यहाँ पर नीचे चल रहा है। तो क्या अब लेने का टाइम आ गया है? क्या इस शेयर को हमें लेके यहाँ पर पैसे लगाने चाहिए? वो सभी चीज़ों से रिलेटेड मैं यहाँ पर बातें करूँगा। ओके, यहाँ पर जानेंगे एक आ, सब चीज फंडामेंटल भी जानेंगे, चार्ट से रिलेटेड ही बातें करेंगे। Everything we come to know about the stocks, okay, after ending of the video कि हमें लेना है, बाइंग सेलिंग जो भी है वो हम यहाँ पर देख लेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि यहाँ पर चीजें समझ में आए। बट उससे पहले वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा हमेशा की तरह कि चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे। जितना चीज़ों को सीखेंगे उतना यहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आएगी। यहाँ पर वीडियोज डेली बेसिस पे आती है, ठीक है। और यहाँ पर ज़्यादा यहाँ पर सीखने का तरीका है कि अगर किसी को कोर्स करना है और बेसिक से एडवांस सीखना है, बारीकियां सीखनी है स्टॉक मार्केट की, कब लिया और लेते साथ भागा, तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। और basic to advance technical research, fundamental कब लेना है कब बेचना है, वो सब चीज़ों से रिलेटेड बातें यहाँ पर चीज़ें समझ में आ जाएगी। थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online notes, बीस हजार रुपये का पूरा कोर्स, एक बार कोर्स करिए, ओके, दुनिया में पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस थोड़ा सा एक्सपीरियंस और ले लीजिएगा, ओके। बहुत सारी चीजें यहाँ पर बताई जाएगी। WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पर मंथ दे के आप WhatsApp group में ऐड हो सकते हो, ठीक है, जहाँ पर मैं अपने रिसर्च स्टॉक्स डालता रहूँ। और अगर किसी को साथ में काम करना है और रियल पैसा कमाना है मार्केट से, तो यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए और बात करिए, कॉल करें, मैसेज करें, साथ में मिलके काम करते हैं, चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। बट पोर्टफोलियो थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, तीन लाख और प्लस, पाँच लाख, दस लाख, पचास लाख, पचास, एक करोड़, जितना बड़ा भी हो फिर यहाँ पर चलेगा। अब बात करते हैं यहाँ पर IRCTC से रिलेटेड। तो IRCTC Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited, जहाँ पर इन, यहाँ पर कैटरिंग से रिलेटेड, ओके, जहाँ पर खाना भी परोसा जाता है, ओके, पानी भी दिया जाता है, आपको घुमाया भी जाता है, टिकटिंग का बिजनेस भी होता हुआ नजर आता है, वो सारे यहाँ पर बिजनेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। यहाँ पर देखिए मोनोपोली पूरा यहाँ पर बिजनेस है। ऑनलाइन जितनी भी टिकट होती है इन्हीं के पोर्टल पे होती है। कैटरिंग सर्विस है, ड्रिंकिंग वाटर है, रेल नीर के नाम से यहाँ पर आपने आ, अगर ट्रेन में सफर किया होगा तो आपको पता रहेगी, ठीक है। यहाँ पर ये सारे के सारे आ, और स्टेट तीर्थ और जितने भी तीर्थ यात्राएं होती है, ठीक है, आ, पूरे इंडिया में, वो भी यहाँ पर ये ट्रेन के थ्रू कराते हुए नजर आते हैं। कंपनी की बात करें तो इक्यावन हजार नौ सौ अट्ठासी करोड़ रुपए की मार्केट कैप है। तो यहाँ पर ये मिड कैप शेयर नजर आता है। इक्यावन का पीई है, इंडस्ट्री का पीई भी इतना है, ना महँगा है ना सस्ता है। आरओसी आरओई की बात करें अच्छा नजर आता है, ठीक है। डेट फ्री शेयर है, कोई प्लेजिंग नहीं है। एज वेल एज 775 का 52 वीक हाई है, ऑल टाइम हाई बारह सौ साठ रुपए के आसपास का है। और याद रखिए टॉप बनाने का चाहिए, जब गिरती है तब बेचना है और सही टाइम पे लेना है। मैं हमेशा यहाँ पर आपको बताता हूँ, और जब सही टाइम पे आप चीजों को लोगे तो यहाँ पर डेफिनेटली आपका पैसा बनता हुआ नजर आएगा। बट अगर आप कहीं पर भी किसी भी भाव पे चीजों को लेते हुए नजर आएँगे तो शायद आप वहां पर आ, या तो आप लॉस करेंगे या फिर आप एक साइडवेज जोन में फंस के काफी महीनों से काफी सालों तक यहाँ पर फंसे के फंसे रह सकते हो। यहाँ पर बात करें मोनोपोली बिजनेस है, बट मोनोपोली के साथ साथ यहाँ पर आप देखोगे तो ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया मतलब गवर्नमेंट के अंडर में ये शेयर आता है। 62.4% के यहाँ पर शेयर है। तो इसका मतलब क्या है कि गवर्नमेंट इसे पूरा का पूरा कंट्रोल करती है। जब कंट्रोल करती है गवर्नमेंट तो गवर्नमेंट याद रखिए कभी भी अपने पर्सनल और इंडिया की गवर्नमेंट अपने पर्सनल यूज के लिए या फिर पर्सनल बात करें पर्सनल बेनिफिट के लिए काम नहीं करती, ठीक है। वो काम करती है for the benefit of Indian people. तो हम यहाँ पर बात करें uh, कभी भी कुछ भी यहाँ पर रेगुलेशन आ जाते हैं जिसकी वजह से आप यहाँ पर देख रहे होंगे बीच में एक रेगुलेशन आया जिसकी वजह से ये शेयर अच्छा खासा टूटता हुआ नजर आया और अच्छा खासा गिरता हुआ नजर आया। तो ये रेगुलेशन जब भी आएंगे तो तभी कब तभी तभी यहाँ पर कभी ना कभी प्रॉब्लम आती हुई दिखाई देती है। इस वजह से शेयर यहाँ पर या तो साइड बेस चले जाता है या फिर गिरते हुए नजर आया। एफ आई की होल्डिंग की बात करें यहाँ पर बड़ी है और यहाँ पर लगभग सात परसेंट की हिस्सेदारी है। डी आई की बात करें होल्डिंग यहाँ पर देखिए लगभग नौ परसेंट दस परसेंट की हिस्सेदारी है। पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो घटती हुई नजर आ रही है, ठीक है, बीस परसेंट की हिस्सेदारी, twenty point six eight percent की होल्डिंग है। तो ये एक पॉजिटिव चीज है कि यहाँ पर पब्लिक की होल्डिंग अभी यहाँ पर बाईस परसेंट से लगभग बीस परसेंट हो गई है और पूरे टाइम की बात करें तो अच्छी खासी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर। और जब से ये शेयर आया है मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो यहाँ पर केवल अपसाइड नजर आई है। अब शायद दोबारा एक तेजी हो सकती है, क्या हो सकती है उससे रिलेटेड भी बातें करेंगे। यहाँ पर देखिए कहाँ जून में दो यहाँ पर ट्रेन बनती और अब जब ट्रेनें चालू हो गई तो हाईएस्ट एवर कंपनी के रेवेन्यू आ रहे हैं। As well as operating profit margin की अगर मैं बात करूं वो यहाँ पर थोड़े से पिछड़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि एक दो क्वार्टर में जब चीजें दोबारा सही होती हुई नजर आएगी तो ये शेयर दोबारा उस परफॉर्मेंस की तरफ बढ़ेगा जो यहाँ पर इसे देना चाहिए। ये यहाँ पर नेगेटिव से आप देखोगे तो कंपनी का परफॉर्मेंस लगभग तीन सौ दो सौ बत्तीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ओके, यहाँ पर ईपीएस भी ठीक ठाक है, बट वो परफॉर्मेंस यहाँ पर नहीं दिखाई देता ईयरली बेस पे जो यहाँ पर हुआ करता था। तो शायद थोड़ा सा टाइम ये कंपनी और ले सकती है, इसलिए मैंने कहा है कि एक दो क्वार्टर शायद कंपनी चलने में लगाए और जब दो क्वार्टर बाद कंपनी यहाँ पर चलेगी, जब ये शेयर चलेगा तो यहाँ पर एक अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आ सकता है। बट उसके लिए पहले से प्रिपरेशन करनी चाहिए, तो इसलिए पहले से ही यहाँ पर चीजें थोड़ी सी आपको दिमाग में डाली जा रही है। ईयरली बेसिस पे बात करें परफॉर्मेंस ठीक ठाक नजर आता है, ठीक है, बट साथ साथ रेगुलेशंस है यहाँ पर, तो उस चीज को भी ध्यान में देना है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स कंपनी का अच्छे खासे हैं, बोरिंग ना के बराबर है, चौंतीस करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं। कैश की बात करें कि लगभग उन्नीस सौ करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है और यहाँ पर cash flow from operating activity देखोगे तो आठ सौ दस करोड़ का यहाँ पर कैश फ्लो भी अच्छा खासा यहाँ पर दिखाई देता है। तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर सब चीज क्या दिखाई देती है, अच्छी खासी नजर आती है। अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड, ठीक है। फंडामेंटल हमने देखा कंपनी अच्छी है बट थोड़ा सा टाइम लगा सकती है। क्या अब हमें शेयर को ले लेना, लेना चाहिए, उससे रिलेटेड यहाँ पर टेक्निकल बताएंगे। टेक्निकल के बेसिस पे ही यहाँ पर एंट्री एग्जिट होती है, तो उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है हमेशा की तरह, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखो। और सीखने के लिए पहले तो वीडियो ही है, बट वीडियो में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बताई नहीं जाती, तो इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करो, बेसिक्स टू एडवांस कोर्स करो, WhatsApp group में ऐड हुई है, ओके। दोनों जब साथ साथ चलेंगे तो चीज़ें यहाँ पर समझ में आएगा क्यों शेयर दिया जा रहा है, आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर आ, किस तरीके से टेक्निकल और फंडामेंटल का समावेश करके यहाँ पर चीजें अच्छे खासे रिटर्न देती हुई नजर आती है, वो चीजें आपको समझ में आएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड। चार्ट की बात करें, एक अच्छे खासे STAGE 1 के बाद STAGE 2 में चीजें गई, STAGE 2 के बाद STAGE 3 और STAGE 4 में यहाँ पर चीजें आई और एक अच्छी खासी गिरावट, और शेयर काफी टाइम से क्या चल रहा है, एक साइड बेस जोन में यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। ऊपर की बात करूं तो ऊपर लगभग लगभग आप मान के चलिए ये वाला पॉइंट सात सौ छिहत्तर, नीचे की बात करूं तो नीचे आपको यहाँ पर नजर आएगा कि लगभग लगभग ये शेयर इस रेंज, तो इस रेंज में यहाँ पर फंसा हुआ है। मैं आपको दो लेवल यहाँ पर दूंगा, ठीक है। एक तो तेजी जब ये शेयर यहाँ से निकलेगा छह सौ सतहत्तर छह सौ अस्सी के ऊपर निकलेगा तब ये भागेगा, तब यहाँ पर टारगेट होंगे लगभग सात सौ तिहत्तर रुपए के, ठीक है। और असली तेजी कब होगी, असली तेजी होगी जिस दिन यहाँ शेयर यहाँ से निकलेगा। जिस दिन ये शेयर यहाँ से निकले समझिएगा सबसे पहले टारगेट है आपके दो यहाँ पर पूरे के पूरे ऑल टाइम हाई बारह सौ साठ के आसपास, और बारह सौ साठ पे चीजें रुकेगी नहीं, शायद दो हज़ार को भी टच करती हुई नजर आए। बट अभी क्या लेना चाहिए, क्या अभी बेचना चाहिए, चीजें मुझे फिलहाल में थोड़ी सी अच्छी नजर आ रही है, ठीक है। मुझे लगता है कि शायद थोड़े दिन का और कंसोलिडेशन होगा और वंस यहाँ से चीजें निकलेगी तो यहाँ पर एक छोटा सा कप विद हैंडल का ब्रेकआउट होगा। टारगेट पहले मैंने आपको बता ही दिया है। अगर कोई यहाँ पर लेना भी चाहता है तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पर लग, लगेगा लगभग दस बीस रुपए के आसपास का, उस स्टॉप लॉस को लेके चलिए, ठीक है। और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है पहली बात, ठीक है। मैं अपने ज्ञान के अनुसार मैं आपको चीजें बता रहा हूँ कि क्या आप कर सकते हो, और अगर किसी को अच्छे रिटर्न के लिए ही चाहिए ब्रेकआउट पे फिर यहाँ पर लीजिए, छह सौ अस्सी के ऊपर निकले तब यहाँ पर खरीदिए, अदरवाइज थोड़ा सा यहाँ पर वेट करिए, चीज़ों को निकलने दीजिए, समझने दीजिए कि किस तरीके से काम आ रही है, फिर उसके बाद आप लेंगे तो चीज़ें और अच्छी यहाँ पर नजर आएगी। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, बट एक दो क्वार्टर में मुझे लगता है कि चीज़ें निकलेगी और जब निकलेगी तो पैसा बना के जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, नंबरों को नोट करिए, WhatsApp group को ऐड करिए, कोर्स करिए, सीखिए, साथ में काम करिए, पोर्टफोलियो बढ़िया बड़ा है तो thank you so much, God bless.